So guys hello and welcome to my YouTube channel जिसका नाम है S.A.R. Saurabh. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप N F S most wanted game को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन में। तो गाइस Downlod link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ से ए पी के और ओ बी बी फाइल को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद से गाइस आपको एक और एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है जेड आर्चीवर। गाइस ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर बिल्कुल फ्री है, इस ऐप का कोई पैसा नहीं लगेगा और ये ऐप सिर्फ चार एम बी का है, तो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस आपको डाउनलोड करने के बाद सिंपली अपना जेड आर्चीवर आपको ओपन कर लेना है। गाइस यहाँ पे मेरा जेड आर्चीवर ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपने जहाँ उसको डाउनलोड किया है उस फोल्डर को ओपन करना है। अगर आपने यूसी ब्राउज़र से किया है तो यूसी डाउनलोड्स में होगा, यहाँ पे मैंने गूगल से किया है तो वो मेरे डाउनलोड्स में होगा। गाइस डाउनलोड्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे ए पी के पे क्लिक करके ओपन पे क्लिक करना है, फिर आपको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। गाइस ये इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको ओपन नहीं करना है। यहाँ पे देखिए इस, इसकी स्कैनिंग हो रही है, इससे पता चल जाएगा कि इस ऐप में वायरस है कि नहीं। तो गाइस आप देख सकते हैं ये ऐप बिल्कुल सेफ़ है, इसमें कोई वायरस नहीं है। तो गाइस जब आपको सिंपली बैक आ जाना है और यहाँ पे आपको ओ बी बी फाइल पे भी ऐसे ही करना है। गाइस आपको यहाँ पे ओ बी बी को सेलेक्ट कर लेना है, फिर उसके बाद से आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है, फिर यहाँ से आपको डिवाइस मेमोरी में जाना है, फिर यहाँ पे आपको एंड्रॉयड में जाना है, फिर ओ बी बी में आप क्लिक करके यहाँ पे आप इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे मुझे ओवरराइट फाइल दिखा रहा है, तो गाइस मैंने इसको पहले से डाउनलोड किया हुआ है इसलिए दिखा रहा है। आप सिंपली ओके पे क्लिक कर देंगे तो ये फाइल एक्सट्रैक्ट होनी शुरू हो जाएगी। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इस गेम की मिनिमम रिक्वायरमेंट्स के लिए। तो इस गेम को चलाने के लिए आपको दो जी बी रैम चाहिए और उससे ज़्यादा है तो ये गेम बिल्कुल ही आसानी से आपके फ़ोन में चल जाएगा। गाइस यहाँ पे एक्सट्रैक्टिंग कंप्लीट होने वाली है और ये हो गई। तो गाइस अब आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप ऐसे ही वीडियोस फ्यूचर में देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। So guys thank you for watching.